नमस्कार, live cities देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ निशा बर्नवाल। बिहार विधान परिषद के पांच सीटों पर चुनाव हुए, चार पर चुनाव तो एक सीट पर उपचुनाव हुए। ऐसे में जो नतीजे निकलकर सामने आए उससे ये पता चला कि बीजेपी का गया सीट पर वर्चस्व देखने को मिला। गया से दोनों सीटों पर बीजेपी ने अपना कब्जा जमाया। वहीं बात आरजेडी की करें तो आरजेडी का खाता भी नहीं खुल पाया और जेडीयू जो है वो घाटे में नजर आई। वहीं प्रशांत किशोर का जलवा देखने को मिला, क्योंकि एक तरफ जहां देखा जा रहा था कि बीजेपी और महागठबंधन के बीच में तकरार है, कहा जा रहा था कि दोनों के बीच एक बड़ी लड़ाई है, लेकिन इस बीच प्रशांत किशोर का इस तरीके से उम्मीदवार का जीतना बड़ा सवाल खड़ा करता है। ऐसे में देखेंगे कि इन नतीजे को लेकर बातचीत करेंगे। हमारे साथ सीनियर जर्नलिस्ट ज्ञानेश्वर सर हैं। सर, ये जो नतीजे निकलकर सामने आए बिहार, बिहार विधान परिषद के चुनाव के दौरान, आरजेडी का एक भी सीट पर खाता नहीं खुला, जेडीयू की एक तरह से देखा जाए तो उन्हें शिकस्त का सामना करना पड़ा, वहीं बीजेपी का वर्चस्व देखने को मिला है। और इस बीच प्रशांत किशोर, जिनके बारे में किसी ने सोचा भी नहीं था, उनका, उनके उम्मीदवार की जीत हो गई है, क्या कुछ कहेंगे?
देखिए निशा, यह बात तो सही है कि आरजेडी ने जीत हासिल नहीं की।
जी। जी।
इन पांच सीटों में से एक सीट पर आरजेडी चुनाव लड़ रहा था, गया स्नातक निर्वाचन क्षेत्र, और उम्मीदवार कोई सामान्य उम्मीदवार नहीं थे।
हम्म। हम्म। जी।
बिहार आरजेडी के प्रेसिडेंट जगदानंद सिंह के बेटे पुनीत सिंह उम्मीदवार थे, वे चुनाव हार गए और इसी कारण आपने कहा कि खाता नहीं खुला।
जी, बिल्कुल।
लेकिन देखिए, हार इसलिए महत्वपूर्ण है कि गया स्नातक निर्वाचन क्षेत्र में जो आठ जिले हैं उनमें अधिकांश विधानसभा सीटों पर महागठबंधन का कब्जा है।
हम्म। जी। जी।
जब बिहार विधानसभा चुनाव हो रहे थे 2020 में, तो प्रथम चरण का चुनाव इन क्षेत्रों में था और उन क्षेत्रों में महागठबंधन को जीत मिली थी, ठीक है ना।
जी।
अब तो देखिए उनके साथ है नीतीश कुमार भी, तो आरजेडी का खाता नहीं खुलना।
हम्म।
देखिए बीजेपी की बात करें, बीजेपी ने गेन किया।
जी।
बीजेपी के पास इन पांच सीटों में सिर्फ एक ही सीट थी, गया स्नातक, तो गया स्नातक जीत ही लिए और गया शिक्षक भी जीत गए।
और गया शिक्षक से भी। जी बिल्कुल।
लेकिन इसी जीत के साथ बिहार विधान परिषद में बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी बन गई, जेडीयू को पीछे छोड़ते हुए।
बिल्कुल।
अब देखिए जेडीयू की बात कर रहे हैं, जेडीयू की तीन सीटें थी।
जी।
हाँ, गया शिक्षक संजीव श्याम सिंह हार गए, लेकिन सारण स्नातक वीरेंद्र नारायण यादव ने चुनाव जीत लिया और इसके साथ ही कोसी में भी चुनाव जीता।
जी। जी। जीता है।
लेकिन बीजेपी को भी समीक्षा करनी होगी, क्योंकि बीजेपी की जहां हार हुई है वो बहुत गंदी हार हुई है, चाहे हम सारण शिक्षक की बात कर लें या कोसी की बात कर लें।
हम्म। बिल्कुल। जी।
और सारण स्नातक में भी महाचंद्र प्रसाद सिंह जैसे दिग्गज जो कई बार चुनाव जीते हैं पहले, वे लड़ रहे थे और उनकी हार हुई।
हम्म। जी।
तो कहा यह जाता है कि संगठन बहुत मजबूत है बीजेपी का, तो कहाँ कमी हो गई।
हम्म।
देखिए इन उम्मीदवारों का चयन तो तब हुआ था जब संजय जायसवाल ही बिहार भाजपा के अध्यक्ष थे।
जी।
तो बीजेपी भले ही बिहार विधान परिषद में सबसे बड़ी पार्टी बन गई, लेकिन सारण और कोसी में हार के लिए और सारण शिक्षक में जो उनकी रिपोर्ट रही या जिस तरीके से हार हुई गत हो गई, इसके लिए उन्हें आत्ममंथन करना होगा।
जी।
अब देखिए, आप जो बात कर रहे हैं प्रशांत किशोर के उदय का, प्रशांत किशोर ने सारण शिक्षक निर्वाचन क्षेत्र में न सिर्फ एनडीए को और न सिर्फ महागठबंधन को, दोनों को हराया।
जी। जी। बिल्कुल।
और उनके दो उम्मीदवार, इस बात को भी समझना होगा कि अभी प्रशांत किशोर की पार्टी नहीं बनी है JanSuraaj, अभी अभियान ही चल रहा है।
हम्म।
वे बिहार के प्रत्येक गांव में जा रहे हैं और जब चुनाव हो रहे थे तो वे छपरा में ही थे।
जी।
अभी आधा से अधिक बिहार उन्हें घूमना है। दो अक्टूबर से उनकी पदयात्रा शुरू हुई थी। तो उन्होंने उम्मीदवार मगध में भी लड़ाया था, मगध शिक्षक में, वहां भी उनके उम्मीदवार तीसरे नंबर पर रहे, उन्हें ठीक ठाक मत आया है।
जी।
तो देखिए, जो मत आया तीसरा या चौथा जो भी स्थान है, तो वहां भी उपस्थिति उन्होंने दर्ज करा दी।
जी।
अब प्रशांत किशोर का खेमा कहता है कि यदि हम वहां भी जाते, प्रशांत किशोर ने वहां भी पदयात्रा कर ली होती तो वहां के नतीजे कुछ और होते।
जी।
समझना यह है कि प्रशांत किशोर का जो उदय हुआ, अब देखिए ये जो चुनाव होते हैं विधान परिषद के, शिक्षक और स्नातक के, ये चुनाव मतदाता सूची बिल्कुल नई होती है और प्रशांत किशोर का जो समूह है उसने इस मतदाता सूची को तैयार करने में कोई भूमिका नहीं निभाई थी।
हम्म। जी। हम्म।
पुरानी मतदाता सूची थी, या यूं कहें कि दूसरे लोगों द्वारा, दूसरे प्रत्याशियों द्वारा तैयार की गई मतदाता सूची थी, बनाए गए मतदाता थे, उसी आधार पर चुनाव हुआ।
जी।
तो प्रशांत किशोर का ये फैक्टर, प्रशांत किशोर ने यह बात प्रमाणित की है कि यदि वे टारगेट लेकर काम करेंगे कि हमें इन क्षेत्रों में अपनी उपस्थिति दर्ज करानी है, देखिए वे संगठन के निर्माण के लिए और वे डाटा के लिए, राजनीतिक समझ तो है ही, इसीलिए उन्हें पॉलिटिकल देश का सबसे बड़ा पॉलिटिकल स्ट्रेटजिस्ट कहा जाता है।
जी। जी। बिल्कुल, उन्हें चुनावी रणनीतिकार भी कहा जाता है।
और आपने देखा होगा, इसके पहले कई साल पहले की बात है कि पटना विश्वविद्यालय छात्र संघ के अध्यक्ष का चुनाव था, तब वे नीतीश कुमार के लिए काम कर रहे थे, नीतीश कुमार के साथ ही थे।
जी।
पटना विश्वविद्यालय छात्र संघ के चुनाव में जेडीयू का कुछ भी जलवा नहीं दिख रहा था, लेकिन जीत हुई थी जेडीयू की।
जी।
तब भी कहा जाता था कि यह प्रशांत किशोर की जीत है।
जी।
तो टारगेट करके यदि प्रशांत किशोर ने इसी तरीके से चुनाव लड़ा तो आगे आने वाले दिनों में लोकसभा चुनाव में वे क्या कर पाएंगे। ऐसे कहा जा रहा है कि जिन जिन क्षेत्रों में उन्होंने पदयात्रा कर ली है, वहां संगठन बनाने का काम और आधार बनाने का काम पूरा कर लिया गया है।
जी।
इसलिए गोपालगंज, सिवान, महाराजगंज, वाल्मीकि नगर, बेतिया और मोतिहारी जैसी लोकसभा सीटों पर वे उम्मीदवार उतारने की तैयारी कर रहे हैं।
जी। हम्म। जी।
देखिए, उनके साथ यदि हम राजनीतिक शख्स में बात करेंगे तो सबसे पहले जुड़ने वाले हैं सच्चिदानंद राय, एमएलसी। उन्होंने सारण त्रिस्तरीय पंचायत प्राधिकार के चुनाव में बीजेपी से बागी होकर, जब बीजेपी ने टिकट नहीं दिया तब भी चुनाव लड़े और बीजेपी को शिकस्त दे दी थी।
जी।
तो जब प्रशांत किशोर ने लक्ष्य तय कर चुनाव लड़ने का फैसला करेंगे तो यह परेशानी हो सकती, लेकिन वो नुकसान किसका अधिक पहुंचाएंगे यह आगे आने वाले दोनों में।
हम्म। बीजेपी या तो महा
और देखिए, दूसरी बात समझिए, लोकसभा चुनाव से ज्यादा महत्वपूर्ण विधानसभा चुनाव 2025 होगा, प्रशांत किशोर का मिशन।
जी। बिल्कुल।
और यदि 2025 में भी चुनाव बिहार विधानसभा का 2020 की तरफ फंस गया, 2020 के नतीजों को देखिए तो प्रशांत किशोर की धमक किस तरीके से परेशानी पैदा कर सकती है, इसे समझना होगा।
जी।
बिहार में 243 विधानसभा क्षेत्र है और आपको पता है कि जब 2020 के नतीजे आए, जब रुझान आ रहे थे, नतीजे बदल रहे थे, तो दोनों गठबंधन में, महागठबंधन में और एनडीए में किस तरीके से धक धक चल रहा था।
जी। जी बिल्कुल।
तब नीतीश कुमार एनडीए के साथ थे, तेजस्वी यादव को भी लग रहा था कि नहीं मैं मुख्यमंत्री बन जाऊंगा।
जी।
नीतीश कुमार परेशान थे क्योंकि उनकी सीटें कम हो रही थी जदयू की।
हम्म।
तो देखिए क्या हुआ था 2020 में बीजेपी को चौहत्तर, सेवेंटी फोर और जेडीयू को सिर्फ 43 सीटें आई थी।
जी।
तो बीजेपी और जेडीयू जो एनडीए अलायंस में दो बड़ी पार्टियां थी, इन्हें मिलाकर 117 ही आया था।
जी।
तो सरकार कैसे बनी? सरकार बनी हम, चूंकि वह भी साथ थी, उन्हें 4 सीटें आई।
जी।
वीआईपी मुकेश सहनी की पार्टी, उन्हें भी 4 सीटें आई और तब जाकर 125 पूरा हुआ था। तो आपको सरकार बनाने के लिए हम वीआईपी का भी साथ लेना पड़ा था।
लेना पड़ा। जी बिल्कुल।
तो यदि प्रशांत किशोर जिस तरीके से लक्ष्य तय कर खास क्षेत्रों में चुनाव लड़ रहे हैं और 2020 जैसा ही माहौल रहा तो मालूम होगा कि 5 सीट, 7 सीट, 10 सीट, 15 सीट, वे तो बिहार की ही बात करेंगे, लेकिन यदि इतनी भी उन्होंने जीत ली और इस तरीके से विधानसभा के नतीजे आए तो फिर उनकी उपस्थिति और उनकी धमक किस प्रकार से होगी।
जी। तो बहुत बड़ी बात है। जी। बिल्कुल।
देखिए 2020 में सरकार बनाने के लिए नीतीश कुमार ने और भी मदद ली थी। एकमात्र निर्दलीय जीते थे सुमित सिंह, उन्हें अपने साथ कर लिया। बाद में बसपा के इकलौते जीते हुए उम्मीदवार जमा खान को अपने साथ किया। फिर जो एलजेपी के एकमात्र प्रत्याशी जीते थे उन्हें भी अपने साथ कर लिया।
हम्म। जी।
देखिए महागठबंधन का क्या हाल था, महागठबंधन सरकार बनाने से कैसे चूक गई थी। महागठबंधन में आरजेडी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी थी, 75 सीटें, कांग्रेस को 19 सीटें, कांग्रेस ने सबसे बड़ा नुकसान पहुंचाया था।
जी।
और माले ने 12 सीटें, सीपीआई और सीपीएम ने मिलकर चार सीटें, तो यह 110 तक ही पहुंचा था। फिर भी तेजस्वी यादव सरकार बनाने का सपना कैसे देख रहे थे? वे ओवैसी की पार्टी के पांच विधायकों को भी अपने साथ लेने को तैयार थे। अब तो देखिए वो चार विधायकों को तोड़ चुके हैं और उन्हें उम्मीद था कि जब सरकार बनाने के हम करीब पहुंच जाएंगे तो बसपा, निर्दलीय जिधर होंगे, लेकिन उनका सपना पूरा नहीं हो पाया था।
जी।
तो ऐसी स्थिति में आप सोचिए कि जब प्रशांत किशोर टारगेट करके चल रहे हैं कि हमें इन इन क्षेत्रों में लड़ना है, यहाँ यहाँ मेरा आधार मजबूत हो गया है, तो कहीं ऐसा ना हो, देखिए किसी चीज़ की कमी तो है नहीं, संसाधन की कमी नहीं है, जानकारी की कमी नहीं है, समझ की कमी नहीं है, और कहा जा रहा है कि संगठन बनता चल रहा है।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल। और लगातार वो ये दावा भी करते हैं कि चाहे बीजेपी की सरकार हो या नीतीश कुमार की सरकार हो, उन्होंने बहुत मदद किया है उन्हें जिताने में।
नहीं, वो तो कहते ही कहते हैं। और देखिए, और जिस माहौल में चुनाव हुआ अभी बिहार विधान परिषद का, उनके उम्मीदवार अफाक अहमद थे।
कहते ही हैं। जी।
बिहार में हिंदू मुसलमान का तनाव पैदा करने की कोशिश की जा रही थी, कुछ जिलों में सफलता भी मिल गई सासाराम और बिहार शरीफ में, लेकिन यह तो मानना होगा ना कि बहुसंख्यक जो मतदाता थे वो हिंदू थे, फिर भी अफाक अहमद प्रशांत किशोर के उम्मीदवार को उन्होंने मत दिया और जीत दिला दी, महागठबंधन और एनडीए दोनों को हरा दिया।
जी। जी।
तो प्रशांत किशोर की आगे की रणनीति क्या होती है, किस तरीके से वे पार्टी तैयार करते हैं और पदयात्रा समाप्त करने के बाद वह किस तरीके से बिहार में कूदते हैं।
जी। जी।
एक बात तो सही है कि उन्होंने कहा था कि जब हम 2 अक्टूबर को पदयात्रा शुरू करेंगे तो जब तक पूरे बिहार को घूम नहीं लेंगे तब तक पटना नहीं आएंगे और कोई दूसरा काम नहीं करेंगे।
जी। जी।
तो प्रशांत किशोर को नोटिस तो लेना होगा।
बिल्कुल।
यह बात अब लोगों को समझ में आ रही है। यह बात भी सही है कि बिहार विधान परिषद के जो नतीजे होते हैं वह बहुत कम मतदाताओं के नतीजे होते हैं, इसे आम चुनाव से नहीं कनेक्ट कर सकते हैं, लेकिन धमक तो है।
जी। बिल्कुल। तो सुना आपने प्रशांत किशोर ने किस तरीके से अपना जलवा दिखाने का काम किया। एक तरफ जहां कहा जा रहा था कि विधान परिषद के बीच जो है महागठबंधन और बीजेपी में अच्छी खासी धमक देखने को मिलेगी, लेकिन प्रशांत किशोर का जो दावा था वो कहीं ना कहीं सच साबित होता दिख रहा है। बीते दिन की बात करें तो प्रशांत किशोर ने यह भी कहा था कि हम किसी का वोट नहीं काटेंगे, हम कोई वोट कटवा थोड़ी है, जनता सबको काट के रख देगी, जनता महागठबंधन और बीजेपी दोनों का सफाया कर देगी। ऐसे में चुनाव भी नजदीक है और बिहार विधान परिषद के नतीजे भी काफी अहम माने जा रहे थे। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहे live cities के साथ। अगर आप इस वीडियो को हमारे Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कर लें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।